Ancent Civilization का एक another update है जिसका complete detail में आपको इस वीडियो में देने वाला इसके पहले भी एक update आज चुका था जिसका मैंने complete detail आपको टेक ओफिस पे दे दिया था मिलता है version 3.7 का और same to same update आया था Redmi के 4 device के लिए जिसका मैंने review और प्रवाइट कर दिया है तो आप Redmi 4 device की हुजसो तो watch कर लेना यहां पर आपको maintainer का name देखने को मिलता है और यहां पर build date आपको 21 का देहने को मिलता है previous build में भी है जो 15 मैं का था यह 21 का है मोगे पर आई कर आते हैं तो आपको देहने को मिलता है और यहां पर ambience related आपको haptive feedback, proximity, pocket, wake up, hand wave भी दिखाई देता है इन में से कोई एक option आप यहां पर use कर सकते हो तो यह काफी अच्छे options यहां पर दिये गए है image sound enhancer का sound है, इसके font वगएर है जो काफी ज़्यादा सही है, system से match करता है यहां पर gradient color में ने जो खुछ से generate किया है, यहां पर color picker का option मिलता है जिससे आप काफी कमाल के interesting है, जो multi color है जो generate कर सकते हो, जो कि इस room के look को काफी ज़्यादार बनाता है अभी तक face unlock add नहीं हुआ है, पता नहीं साइज add होगा या फिर नहीं, वो ताने वाला time ही बताएगा मुए पर sound grow profile में आपको वोई same option देहने को मिल जाते हैं, जो कि है और gradient color enable करने के बाद काफी कमाल के जो look देहने को मिलता है आपको setting के अंदर और one way की type की feeling भी आपको यहाँ पर आती है, इस room को use करते हुए वोई पर display के अंदर आपको dark mode, night light, बाकी other options वोगरा जो perfect working है इनमें आपको कोई वी issue देहने को नहीं मिलता है इनके इतने भी setting है, मैंने आपको रेड़ी जो previous वाले जो वीडियो के अंदर explain कर गिया था one way one करके कि क्या कुछ हमें जो नया देहने को मिलता है तो वही सारे चीज़े हैं जिसके अंदर थोड़ी बूत improvement की गई है इवाई को लेकर और बाके kernel को लेकर कुछ चीज़े जो आपे twins की गई है और random बहुत साले users को जो reboot का problem आ रहा था तो उसे भी fix कर दिया गया है ताकि आपको reboot का issue देहने को ना मिले और sometime you के इवाई के अंदर कुछ guilt नजर आ रहे थे जिसे जो fix कर दिये गए है ताकि आपको guilt to guard देहने को ना मिले फिर वी में एक चीज़ यहाँ पर कहूँगा कि यहाँ पर अगर हम आते हैं इसके user interface के उपर और जाते हैं यहाँ पर style पर तो आपको यहाँ पर clock के तो option देहने को मिल जाते हैं जा पर कई सारे नए clock format है जो use किये गए हैं लेकिन वहीं पर इसका जो grid का option है यह bug है और same bug हमें जो Redmi 4 device के अंदर भी देहनी को मिला था तो यह grid का option है जो फिलाल काम नहीं कर रहा है तो उमीद है fix होने का क्योंकि previous का जो update आया है मुझे जहां तक याद है कि उसमें perfect working था बट इसमें फिर से जो bug देहनी को मिल जाता है wallpaper का session आपको यहां पर मिलता है जहां पर आप है जो अच्छे कास वालपर यहां से apply कर सकते हो या पर आप third party app का भी यूज कर सकते हो अपने wallpaper को यूज करने के लिए और जो previous का मैंने update दिया था उसमें already जो wallpaper का एक नया session प्रवाइट किया गया था जो कि यहां पर missing है क्योंकि यहां पर कुछ old वाले ही source यूज किया गए है इसलिए आपको थोड़े बहुत कुछ चीज़े different देखने को मिल जाते है वहें पर new icon pack यूज किया गया है जो कि आप देख से तो काफी colorful है WhatsApp हमारा setting उसकार आपको जो contact देखने को मिल जाता है और बहुत सारे icon के color change हो चुके है मुए पर यहां पर मैंने इसे gaming पर उपर set करने के बाद Untuto को चेक किया है यहां पर जो score देखने को में मिल जाता है Untuto का वो मुझे normal देखने को मिला है जो कि 96949 का है जबकि इसके पहले without gaming mode याने normal edition पर है जो मुझे काफी कम score देखने को मिला था यहां पर मैं बहुता हूँ है कि इसका जो केरने लेना वो उतना अच्छा आपको detail provide नहीं करेगा स्क्रीन रिकॉर्डर भी मिल जाता है और बाके दर option भी मिलते हैं तो यहां पर जो स्क्रीन रिकॉर्डर है न पर्फिक्टली काम करता है oxygen noise का है जहां पर internal और external दोनों sounds वगर आप है जो record कर सकते हो problem नहीं आएगा और इसे यूज करते हो आपको system के अंदर कोई भी lag देहने को नहीं मिलता है तो एक plus point मिला है कि screen recorder होने के बावजूद भी आप जो कोई भी issue देहने को नहीं मिलता है screen recording के time lags related और यहां पर आपको gcam go provide किया गया है जो कि अच्छा perform करता है बट आप चाहो तो neen gcam use कर सकते हो जो कि आपको अच्छा quality provide करेगा root करने के बाद भी आपका net safety pass रहता है तो इससे रिगारें आपको कोई भी issue देहने को नहीं मिलेगा आप इस लिए जो use कर पाओगे अगर आपको चाहिए एक ऐसा room जो के हट के आपको customization provide करता है multi color जो के gradient type का है तो आप इससे ज़रू try कर लेना आपको काफी अच्छा experience मिलने वाला है इस room को use करते हुए क्योंकि यहां पर already gaming का profile दिया गया है बस ज़रूरत है आपको करनेल को change करने के लिए अगर आपको gaming करने है तो but normal basic use पर आपको काफी अच्छा खासा details देखने को यहां पर मिल जाता है मुए पर अगर हम dial pad की रहाते हैं तो यह आपको दो version में देखने को मिलता है एक vanilla एक GF तो मैं पर GF सला यूज करता हूँ जिसमें आपको कोई भी extra features नहीं मिलेगा code recording से regarding बट अगर आप vanilla यूज करते हो तो maybe उसके अंदर देखने को मिल सकता है तो vanilla के लिए आपको जो अलग से GFC उच करना होगा लेकिन अगर आपको गैप सला वर्जन उच करते हो ता आपको अलग से GFC उच करना नहीं होगा तो गाज आज के लिए इतना ही वीडियो पसंद आयो तेक थमस अब जरूर दे और इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को इनेबल करना न भोले तो मिलते हैं निक्स वीडियो में बाबाई